सबी देश अपनी सुरक्षा के लिए या फिर किसी विशेश परिस्तेटी के लिए स्पेशल फोर्स का घठन करती है कुछ देशों ने तो इन स्पेशल फोर्स को बॉर्डर पर भी तैनात किया है ये स्पेशल फोर्स काफी खतरनाक है तो इनकी ट्रेनिंग भी उतने ही खतरनाक है पानी में, जमीन पर या फिर हबा में कहीं भी दुश्मन को धूल चटाने के लिए ये फोर्स काफी है इन स्पेशल फोर्सों के लिस्ट में भारत की मार्कोस की भी अपना अलग ही अस्थान है मार्कोस इंडिया 1987 में गठे मार्कोस इंडिया निवी के स्पेशल मरीन कमांडोज है यूएस निवी के स्पेशल फोर्स सिल्स की तरह मार्कोस को ट्रिंड किया जाता है सिल्ट के बाद मार्कोस ही एक मातर ऐसी स्पेशल फोर्स है जो पानी और जमीन पर दुश्मनों के छखके छोड़ा सकती है मार्कोस ने कारगिल वार, आपरेशन लीच, आपरेशन स्वान जैसे खतरनाक मिशन्स को अन्जाम दिया है इस्पेशल सर्विस ग्रुप एस एस जी पाकिस्तान, इस्पेशल सर्विस ग्रुप यानि एस एस जी पाकिस्तान के स्पेशल फोर्स है पाकिस्तान के स्पेशल फोर्स ने कई मौके पर आतंकवादियों का खात्मा किया था हाई जेकर्ड से लेकर रेस्क्यू मिशन तक हर मौके पर SSG ने अपना लोहा मनवाया है GIGN दुनिया के सबसे खतरनाक फोर्स में से एक मानी जाती है म्यूनिक उलम्पिक गेम्स में बंधियों के मारे जाने के बाद 1972 में GIGN इस्पेशल फोर्स का गठन किया गया 200 जवानों की इस्पेशल फोर्स सुमाली के डाकैतों से लेकर चरमपंतियों तक को मज़ा चखा सकती है नेवी सिल्स USA नेवी सिल्स यूनाइटेड इस्टेट्स की बेस्ट फोर्स है उसामा बिन लादेन को मारने के लिए सिल्स कमांडो जीचुने गए थे और उन्हेंने इस मिशन को बखुबी अंजाम भी दिया था सिल्स पानी आकाश और जमीन तीनों पर लड़ सकती है इस फोर्स को टेकनलोजी से लेकर बहतरीन हथ्यार दुश्मन के चख्के छोड़ाने के लिए दिये जाते है इटली की स्फोर्स को ग्रुप आफ दी इंटर्वेंटल स्पेशल कहा जाता है अतंकवाद के खिलाप लड़ने के लिए यह सबसे बहतरीन फोर्स मानी जाती है इस फोर्स का गठन 1978 में इटेलियन मिलेटरी पुलिस की यूनेट से किया गया था पुलिस ग्रोम पॉलेंड की स्पेशल फोर्स है यह स्पेशल फोर्स एक काउंटर टेलियरिजम यूनिट है ग्रोम फोर्स में 270 से 300 सैनिक हैं हर सैनिक को ग्रोलिंग सीरीज पास करनी होती है इस फोर्स में आने के लिए फिजिकल और साइकलोजिकल टेस्ट से गुजरना पड़ता है S.A.S. ब्रेटेन ब्रेटेन की ये सबसे स्पेशल फोर्स दुनिया की पहली एर फोर्स स्पेशल फोर्स है इस फोर्स की फाइटिंग स्प्रेट का कोई तोड़ नहीं यह दुनिया की पहली और राउंडर फोर्स है जिसे हर तरह से लड़ने की तालीम दी जाती है इराक वार में इस फोर्स ने जवर्दस्त काम किया था डेल्टा फोर्स यूनाइटेड एस्टेट डेल्टा फोर्स युनाइटेड एस्टेट की पहली स्पेशल फोर्स मानी जाती है इसका गठन 1997 में किया गया था इस फोर्स का गठन आतंकवादी हमलों से निपटने के लिए किया गया था इस फोर्स में करीब 25 सो जवान शामिल है GS G9 जर्मनी 1973 में जर्मन फेडरल पुलिस द्वारा बनाई गई ये स्पेशल फोर्स ग्रुप 9 के नाम से भी जानी आती है म्यूनिक ओलम्पिक के दौरान हुए कई आपराधि घटनाओं के बाद इस फोर्स का गठन हुआ इस फोर्स को आतंकवाद, किड्नैपिंग और फिरोती जैसे मामलों से निपटने में महारत हासिल है सियरत मेटकॉल इसराईल सियरत मेटकॉल इसराईल के स्पेशल फोर्स है आतंकवादी हमलों से सुरक्षा करने में या फोर्स माहिर है इस पोर्स ने कई मौके पर बेहतरी इनकाम किया है खासकर के फिलिस्तिनियों के मामले में झाल सकति हुआगागा झाल से एकाम किया है खासकर के मामले में खासकर के बाल सकति है तोस्के बेहतरी इनकाम किया है